हम थे ओफिस में बिल्कुल सिरी तेज की बारी सो रही थी हमने सोचा कि उन्हाँ अपने डोगी के लिए एक अच्छा भोजन बनाया जाए तो हमने अपने डोगी के लिए चावल बना के तयार करनी है चावल काफी गरम थे गाईज इसलिए हमने पंखी के निस्या रखके से अच्छा सुसलाया चलाने के बाद इसमें एक हमने दही का पैकिट मिलाने के बाद लगता है कि डोगी को भोजन अच्छा लागा होगा तो फाइनली हम बाहर चलते हैं अब देखो हमारे डोगी इजिट्के हो गए है तो हमारे एपने जरवाईने डोगी को भोजन डाल दिया है क्योंकि काफी भूगे रहते हैं इनको कोई खलाता नहीं है भोजन तो हमने सोचे कि आज को निकलाए जाए देखो कितने मस्ती कर रहे हैं एक प्यारे प्यारे डोगी है तो आप भी ऐसा वर्क करा करो क्योंकि इनको कोई खाना नहीं देता है तो आप दिया करो खाना अगर जितना हो सुके बिस्कुट वेगरा आप जो है डोगी को खलाया करो क्योंकि यह जानवर हैं यह मुझसे को पूलते नहीं है कि हमें भूग लग रही है अब उनको भूग लग रही है लेकिन यह नहीं बोल पाते तो गाइस जिफता हो सकाई इनकी मदद किया करो पानद ये करो हैं आपके गाइस मिलते हैं एक